जिस वक्त लोगडाउन के कारण रोजगा चीनने से लाखो लोग परिशान हैं, उसी वक्त सिफसागर की महिलाई दूसरों के लिए प्रेणा बन रही है। इन महिलाई ने केचुवा खाद बना कर अपनी जिविका का साधन तो ढूंडा ही है, दूसरों को भी रहा दिखाई है। पेखशेक रूपोर्ट गरीबी अभाव, पलायन और लेंगिक भेदभाव का सिकार रही महिलाई ने आत्म निर्भरता की इबारत लिख डाली है। असम के सिफसागर की दस महिलाई ने केचुवा खाद यानि वर्मी कॉनसेप बना कर महिलाई को स्वरजगार की रा दिखाई है। पिछले साल दिसम्बर से ही इन महिलाओं ने ये काम सुरू किया था, जो अब नियमित रूप से चल रहा है। ये महिलाई सहर के फुकन नगर के समसान के समीप एक घर में केचुवा खाद का उत्पादन करती है। दिन के समय ये महिलाई कच्रा इकठा करने में ब्यस रहती है। इन महिलाओं ने केचुवा खाद उत्पादन कर कुछ हद तक अपनी माली हालत भी सुधार लिये। आमी जुहेजर नवेम्बर महरप्राव आमी दोहन गवार घर घर जबर उठा काज्ये हुशीतु। आमी मुलागाबर इले फोर अंतोगर शिस्ती सस्टा हमीति आमेरे ये अटा अनुस्थाने कोडिये हीशु। आमी पानी मेटेका पुनी, कलगोस, गुबबर अरु धान्खेर एवला कानी आमी भूकर नगर हांती धामास्यमाते एटा केशुहार बनुवार प्रकॉल्प काम आरम्भा कोरिशु। अरु जुआ अप्दिल महारप्रा अमी ये शाया उत्पादन करें हार विक्री कोड़ियो हस्य। आमी प्राइे तीनिख केजी ऊपरोट हारामी बिक्री कोरीश। अरु अरु आमी एट दख गराकी मुहिला अमी निजा घरखना हमस्ता कामभन कोरिया ही। अवा दो बाजार पर आवली पांस पशा लोगिए आमीए जोईटा हुए ठाको अर जोईटा हुए ठाकों कि निजह के बोहुत माने हुखिय अनफभ कोरु क्यों आमी लोगुषदु अचीछ, अरो हुए आठकों बतादे की केच्वा खात को तयार करने में एक से डेर महिने का समय लगता है परतेक मां एक टन खाद प्राप करने के लिए एक सो बर्गरफूट अकार की नरसरी बेड परियापत होती है केचवा खाद की केवल दो टन मात्रा परती हेक्टेर आवेसक है सिपसागर से कैमरापरसन मुन्ना अगरवाल के सहीयोग से सोब हम अगरवाल की रिपोर्ट